जय सीताराम, जय हनुमान, जय bageshwar dham sarkar। दोस्तों, आज हम आपको एक औषधि बताएंगे जिसको एक बार खाने पर जीवन में कभी बीमार नहीं होंगे और आपको कोई बीमारी भी होगी, कैसी भी भयंकर बीमारी होगी, वह समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, आज का वीडियो अपने स्वास्थ्य के लिए पूरा देखना। और दोस्तों, वीडियो शुरू करें उससे पहले बजरंगबली के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय जय बजरंगबली अवश्य लिखें, ताकि बजरंगबली का आशीर्वाद हमेशा मिलता रहे। और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, हमारा उद्देश्य है कि prachin Gyan चैनल के माध्यम से आपको प्राचीन आयुर्वेदिक और शास्त्रीय जानकारी उपलब्ध करवाना। दोस्तों, जीवन का सबसे कीमती धन क्या होता है? एक शिष्य ने अपने आचार्य से सवाल किया। आचार्य ने इसका उत्तर देते हुए जवाब दिया कि चाहे मेरे पास पैसे ना हो, चाहे रहने के लिए छत भी ना हो, चाहे कोई सुख सुविधाएं ना हो, लेकिन अगर मेरा शरीर स्वस्थ है तो मैं दुनिया का सबसे धनवान आदमी हूं। शिष्य ने पूछा कि आचार्य, आपकी उम्र सौ साल को पार कर चुकी है और फिर भी आप इतने स्वस्थ हैं, आपकी बुद्धि बड़ी ही तीव्र है और आपका चेहरा भी सूर्य की तरह चमकता रहता है और वहीं पर आपके बदन से भी मनमोहन चंदन सी खुशबू आती है। शिष्य ने कहना जारी रखा कि गुरुदेव, मेरे मन में बहुत बार आया है कि मैं आपसे इसका रहस्य जानूं, लेकिन आचार्य जी संकोचवश मैं आपसे पूछ नहीं पाता हूं। कृपया करके आज मुझे वह साधारण से नियम बताने की कृपा करें जिनसे मैं भी आपकी तरह स्वस्थ और निरोगी रह सकूं। और यदि नियम अगर आसान होंगे गुरुदेव तो उसका अनुसरण मेरे माता-पिता भी कर पाएंगे, क्योंकि वह बूढ़े हो चुके हैं और वह बहुत जटिल प्रक्रिया नहीं अपना पाएंगे। कृपया करके साधारण से तरीके बताना ताकि कोई भी ग्रस्त आदमी उन नियमों का पालन कर सके। तब आचार्य कहते हैं कि सबसे पहले तुम्हें पाचन तंत्र की क्रिया को समझना होगा। जो भी आयुर्वेद का विद्वान होता है वह यह जानता है कि अगर आपका पाचन तंत्र लगातार भोजन पचाने में लगा हुआ है तो स्वाभाविक है कि ऊर्जा की एक खास मात्रा आपके भोजन को पचा रही है। इसी कारण ज्यादा भोजन करने के बावजूद आपका दिमाग और आपका शरीर अपने बेहतरीन स्तर पर काम नहीं कर पाता। दोस्तों, तुमने देखा होगा कि भोजन करने के बाद जब पाचन प्रक्रिया शुरू होती है तो हर जानवर नीचे बैठ जाता है, क्योंकि दोस्तों दूसरी चीजों के लिए पर्याप्त ऊर्जा नहीं बचती है। दोस्तों, चाहे वह मांसाहारी हो या शाकाहारी हो, हर जानवर खाने के बाद नीचे बैठ जाता है और यह इंसानों के लिए भी एक प्राकृतिक जरूरत है। खाने के बाद वह बैठ जाना चाहते हैं क्योंकि दूसरी चीजों के लिए पर्याप्त ऊर्जा नहीं होती है। दोस्तों, अगर आप अपनी पूरी क्षमता का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप अपने शरीर को ऐसा बनाकर रखें कि आप जो भी खाएं, कुछ भी खाएं तो डेढ़ से दो घंटे के अंदर आपका पेट खाली हो जाना चाहिए। पेट खाली होने का मतलब है पेट की थैली खाली होना।
यानी कि दोस्तों, जब भोजन आंत के दूसरे भागों में चला जाता है तब पेट खाली हो जाता है, क्योंकि आंत में प्रक्रिया बिल्कुल अलग होती है। वह पाचन नहीं होता है, वह ऊर्जा को ग्रहण करती है। आंतों द्वारा इस ऊर्जा को ग्रहण करने के लिए ज्यादा ऊर्जा नहीं लगती है। दोस्तों, पाचन क्रिया में जब खाना पेट की थैली में मौजूद हो तो बेहतर है कि आप अपनी गतिविधि को कम कर लें। अब अगर सोचिए सारा दिन आपके पेट में खाना मौजूद रहेगा तो आप अपने जीवन की पूरी क्षमता कम कर लेंगे। आप खुद देखिए कि जब आपके पेट में खाना मौजूद होता है तब शरीर कैसा महसूस करता है और जब पेट खाली होता है तब शरीर कैसा महसूस करता है। आप खुद पाएंगे कि आपका शरीर और आपका दिमाग तब बेहतरीन रूप से काम करता है। और जब आपका पेट खाली होता है, इसका एक पहलू और है। देखिए, हम सब जानते हैं कि हमारा शरीर हर समय नई कोशिकाएं बनाता रहता है और पुरानी कोशिकाएं खत्म करता रहता है, जिससे दोस्तों हमारे शरीर का शुद्धिकरण होता रहता है। लेकिन जब भोजन हमारे पेट में होता है, यानी कि हमारा पेट जब खाली नहीं होता, तो यह शुद्धिकरण शत प्रतिशत कम हो जाता है। वह सारी गंदगी जो शरीर से अपने आप बाहर निकलती है, अब वह निकलना बंद हो जाएगी, जो कुछ समय बाद आपके लिए तरह-तरह की समस्याएं पैदा करेंगे। देखिए दोस्तों, योग में पेट का हमेशा साफ रहना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है किसी भी पारंपरिक प्रणाली में। अगर आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि जब भी आप किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर या किसी वैद्य के पास जाते हैं तो सबसे पहले वह आपके पेट की सफाई करते हैं, क्योंकि वह जानते हैं कि आपकी ज्यादातर समस्या पेट साफ न होने की वजह से होती है। यह सही है। सिर्फ एक दिन के लिए अपने पेट को पूरी तरह से साफ करने के बाद महसूस करें कि आपको कैसा महसूस होता है। आप अपने अंदर बहुत हल्का और सुंदर महसूस करेंगे। हर दिन आपको इसी तरह महसूस होना चाहिए। आमतौर पर पारंपरिक रूप से घी को पहले आहार में खाया जाता है, क्योंकि दोस्तों घी एक चिकनाई वाला पदार्थ है जो पूरी आहार नली को चिकनाई देता है। इसलिए आपको सबसे पहले इसे ही खाना चाहिए ताकि यह भोजन के प्रवाह को आसान बना ले। जब आप बहुत मसालेदार भोजन खाते हैं तो उसे खाने से पहले आपके भोजन मार्ग पर घी की परत आना बहुत अच्छा होता है। घी का महत्व यह है कि यह आहार नली को साफ रखता है। तो जो व्यक्ति घी का उचित तरीके से सेवन करता है उसका पेट हमेशा साफ रहेगा, क्योंकि दोस्तों वहां कुछ नहीं चिपकता, वहां कुछ भी लंबे समय तक ठहर ही नहीं सकता। दोस्तों पेट का कैंसर, आंत का कैंसर आजकल बहुत ज्यादा हो रहा है, तो अगर आप एक निश्चित मात्रा में घी का सेवन करते हैं तो यह घटना बहुत कम हो जाती है। लेकिन उसके लिए घी सही गुणवत्ता का होना चाहिए, सही तरीके से गाय या भैंस के दूध से बनाया हुआ होना चाहिए।
दोस्तों, अगर घी को उचित तरीके से गाय या भैंस के दूध से बनाया जाए तो इसके कई महत्वपूर्ण फायदे होते हैं। तब दोस्तों, शिष्य ने सवाल पूछा कि गुरुदेव, पाचन क्रिया के बारे में मैं कुछ कुछ समझ गया हूं, लेकिन आप यह बताइए कि आपकी तरह सूर्य जैसा तेज पाने के लिए, चमकता हुआ चेहरा प्राप्त करने के लिए क्या प्रक्रिया अपनानी चाहिए। तब आचार्य ने इसका उत्तर देते हुए कहना शुरू किया कि देखिए, आज के समय में बहुत सारे लोग सुबह उठते ही खाली पेट चाय पीते हैं और चमकता हुआ तेजस्वी मुख पाने के लिए हमें कुछ प्रक्रिया नहीं अपनाई है और हमें बस अपनी दिनचर्या सही करनी है, अपना खान पान सुधारना है। सुबह खाली पेट चाय पीना जहर के समान होता है, वह धीरे धीरे आपके अंदर आपकी आंतों को कमजोर कर देता है। दोस्तों, पेट में धीरे धीरे एसिडिटी होने लगती है और अपने आप मन और मस्तिष्क अस्वस्थ पड़ते जाते हैं। सुबह उठते ही तुम्हें तांबे, चांदी या मिट्टी के बर्तन में रखा हुआ पानी पीना चाहिए। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि चांदी और मिट्टी की तासीर ठंडी होती है, इसीलिए का अस्थमा या दमा जैसे रोगी इसका उपयोग न करें। इस बात का विशेष ध्यान रखें। रात में आपको चांदी, तांबे या मिट्टी के बर्तन में पानी रख दिया और सुबह खाली पेट बिना दांतून किए हुए उसे पी लीजिए। तब दोस्तों, शिष्य ने सवाल किया कि आचार्य जी, बिना दातुन किए हुए अगर हम वह पानी पिएंगे तो हमारा बासी थूक हमारे अंदर ही चला जाएगा। तब आचार्य ने उसे बताया कि वह तो अच्छी बात है, क्योंकि बासी थूक औषधि के समान होता है। आचार्य ने चेतावनी दी कि देखिए, जिन लोगों को अल्सर, टीबी या निमोनिया है, उन्हें खाली पेट पानी नहीं पीना है। तांबे के बर्तन में रात में रखे हुए पानी में उसके संस्कार मिल जाते हैं, तांबे के गुण उस पानी में आ जाते हैं और वो तांबा हमारे शरीर में जाकर बहुत से लाभकारी फायदे करता है। आचार्य ने चेतावनी दी कि अगर मजबूरी न हो तो प्लास्टिक की बोतल में कभी पानी मत पीना, क्योंकि प्लास्टिक की एक ऐसी संरचना होती है, जब वह गर्म तापमान पर आता है तो प्लास्टिक धीरे धीरे पिघलना शुरू हो जाता है और जब वह बहुत बारीक स्तर पर पिघलता है तो उसके कण उस पानी में मिल जाते हैं जो हमारे शरीर में जाकर कैंसर का कारण बन सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये पानी पीने के बाद अपना पेट अच्छे से खाली करने के बाद आप आंवला और सब्जियों का रस पी सकते हैं। आपको दोस्तों पीने में कुछ लोगों को थोड़ा कड़वा लग सकता है, लेकिन जहां पर शरीर को इतने सारे फायदे हो रहे हो वहां पर थोड़ा कड़वापन तो बर्दाश्त किया जा सकता है। आचार्य ने बताया कि यह भी सच्चाई है कि हर दिन एक जैसा खाना नहीं खाया जा सकता, तो जिस दिन तो आंवला और सब्जियों का जूस ना पी सको उस दिन आपको दही खाना चाहिए। दही बहुत ही बेहतरीन आयुर्वेदिक औषधि के रूप में इस्तेमाल हो सकता है।
दोस्तों, अगर उसको सही से इस्तेमाल किया जाए तो हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियों को जड़ से खत्म कर सकता है। दही की एक पर्याप्त मात्रा लेकर उसमें गुड़, शक्कर या मिश्री का मिश्रण जरूर कर लें ताकि आपको वह दही खट्टा ना लगे। अगर दही में गुड़ मिलाते हैं तो गुड़ बहुत ज्यादा नया नहीं होना चाहिए। दोस्तों, गुड़ जितना ज्यादा पुराना होगा उतना ही लाभकारी होगा और दही को थोड़ा पतला कर लें। पतला होने के बाद वो आसानी से हमारे शरीर में जा सकता है और उसको पचने में भी ज्यादा ऊर्जा शरीर को नहीं लगानी पड़ती है। आयुर्वेद के गणित के हिसाब से अगर आप सुबह इन प्रक्रियाओं का पालन करते हैं तो आपके चेहरे का तेज बढ़ने लगेगा, उस पर चमक आने लगेगी और जल्द ही लोग आपसे बोलना शुरू कर देंगे कि भाई आपकी उम्र इतनी ज्यादा हो गई लेकिन आप लगते नहीं हो। इतनी उम्र के सन्यासियों और मुनियों जैसा तेज पाने के लिए ध्यान और आयुर्वेद के नियम के हिसाब से खान पान, ये दो चीजें सबसे ज्यादा जरूरी होती हैं। दोस्तों, अगर ग्रस्त आदमी भी इन नियमों का पालन करता है तो वह भी सन्यासियों जैसा तेजस्वी हो सकता है। शिष्य ने आखिरी प्रश्न किया कि आचार्य जी, मुझे यह दो नियम तो अच्छे से समझ में आ गए हैं। पहला नियम, अपने पेट को खाली रखेंगे तो हर बीमारी से मुक्त रहेंगे। दूसरा नियम कि हम अपने चेहरे पर ओज और तेज कैसे प्रकट कर सकते हैं। बस एक आखिरी समस्या का समाधान और करवाना है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि जैसे जैसे आदमी की उम्र बढ़ती है तो उसकी आंखों की ओर उसके दिमाग की क्षमता कम होती जाती है, तो उस क्षमता को बरकरार बनाए रखने के लिए किन नियमों का पालन करें या फिर क्या खान पान अपने दैनिक जीवन में अपनाएं। तब आचार्य ने खुद की तरफ इशारा करते हुए कहा कि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे बुद्धिमान होते जाओगे। बस मैं जो नियम बता रहा हूं उनको ध्यान से सुन लो, और यदि तुम ध्यान से सुन लोगे तो सारी समस्याएं हल हो जाएंगी। सबसे पहले सफेद कद्दू के औषधीय गुणों के बारे में जानो। आयुर्वेद के गणित के हिसाब से सफेद कद्दू का जूस कैंसर को मिटाता है और साथ ही दिमाग की तीक्ष्णता को बढ़ाता है। तीक्ष्णता यानी कि तेज बुद्धि। लेकिन यह समझ लेना कि सफेद कद्दू का जोश ठंडा होता है, इसीलिए अस्थमा और जिनको सर्दी जल्दी पकड़ लेती हो, ऐसे लोगों को सफेद कद्दू के जूस का सेवन नहीं करना है। दिमाग और आंखों को तेज करने के लिए जो अगला नुस्खा मैं बता रहा हूं वह हर कोई कर सकता है और दोस्तों हर किसी को करना चाहिए। आपको पांच देसी बादाम की गिरी, जो छोटी वाली होती है, क्योंकि वही देसी होती है, बड़ी वाली में इतने गुण नहीं होते हैं, इतना छोटी वाली गिरी में होते हैं। पांच छोटी बादाम गिरी और एक अखरोट रात को पानी में भिगो दें। सुबह उनके छिलके उतारे और उन्हें किसी पत्थर के खरल में याद रखना, पत्थर का खरल किसी ऐसे वैसे बर्तन में नहीं रखना, क्योंकि इससे उसकी गुणवत्ता खत्म हो जाती है। उस पत्थर में यह डालने के बाद उसे मथना शुरू करो।
धीरे धीरे जब आप उसे लेंगे तो वह बारीक होने लगेगा और उसके बाद उसमें दूध डालना शुरू करो। ऊपर से दूध गाय का होना चाहिए, वह सबसे ज्यादा बेहतरीन रहेगा। दिमाग के लिए इस्तेमाल करने को भैंस का भी कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन गाय का दूध सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। जब दिमागी समस्याओं के बारे में बात आती है तो आप उस बादाम और अखरोट को दूध के साथ पीसना शुरू करो। धीरे धीरे जितना आप उसे पीसेंगे उसकी गुणवत्ता बढ़ती जाएगी। अब दोस्तों, कुछ लोगों को लग रहा होगा कि दूध के साथ हम बादाम यूं ही खा लेते या फिर पत्थर के खरल में पीसने की बजाय उसे मिक्सी में पीस लेते। तो दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि पत्थर के खरल में उसे पीसने के बाद उसकी गुणवत्ता 100 गुना ज्यादा बढ़ जाती है। और अच्छे से गाय के दूध में पीसने के बाद जब आप इसका सेवन करेंगे तो आपकी आंखें और आपका दिमाग इनके लिए यह बहुत ही लाभकारी रहेगा। जिन लोगों को भूलने की समस्याएं होती हैं, जो छोटी-छोटी चीजें रखकर भूल जाते हैं, जो लोग दिमागी रूप से परेशान रहते हैं, तनाव बना रहता है, चीजों के बारे में ज्यादा सोचते रहते हैं, दोस्तों ऐसे लोगों के लिए यह रामबाण की तरह कार्य करेगा। यह एक ठंडाई का काम करेगा, उनके दिमाग में एक ठंडक पहुंचाएगा जिससे उनका दिमाग अपने बेहतरीन स्तर पर काम कर पाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको इस आयुर्वेदिक वीडियो से जरूर बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। ये आयुर्वेदिक जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक भी जरूर करें और साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस prachin Gyan चैनल के माध्यम से प्राचीन आयुर्वेदिक से कुछ सीखने को मिल सके। और हाँ दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जय जय बजरंग बली देखना ना भूले ताकि हमें और भी आयुर्वेदिक प्राचीन जानकारी पर वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। धन्यवाद।